साधु और पनिहारिन। एक साधु किसी नदी के पनघट पर गया और पानी पीकर पत्थर पर सिर रखकर सो गया। पनघट पर पनिहारिन आती जाती रहती है तो आई तो एक ने कहा, आहा, साधु हो गया, फिर भी तकिए का मोह नहीं गया, पत्थर का ही सही, लेकिन रखा तो है। पनिहारिन की बात साधु ने सुन ली, उसने तुरंत पत्थर फेंक दिया। दूसरी बोली, साधु हुआ, लेकिन खींच नहीं गई, अभी रोष नहीं गया, तकिया फेंक दिया। तब साधु सोचने लगा, अब वह क्या करें। तब तीसरी बोली, बाबा ये तो पनघट है, यहाँ तो हमारी जैसी पनिहारिनें आती ही रहेंगी, बोलती ही रहेंगी, उनके कहने पर तुम बार बार परिवर्तन करोगे तो साधना तब करोगे। लेकिन चौथी ने बहुत ही सुंदर और एक बड़ी अद्भुत बात कह दी, क्षमा करना, लेकिन हमको लगता है तुमने सब कुछ छोड़ा लेकिन अपना चित्त नहीं छोड़ा है, अभी तक वही का वही बने हुए है। दुनिया पाखंडी कहे तो कहे, तुम जैसे भी हो हरिनाम लेते रहो। सच तो यही है, दुनिया का तो काम ही है कहना, दुनिया क्या कहेगी उस पर ध्यान दोगे तो आप अपना ध्यान नहीं लगा पाओगे।